नमस्कार। <coughs> तो हमने स्टार्ट की थी सीरीज़, एग्ज़ाम सीरीज़ कि एग्ज़ाम की जो प्रिपरेशन है उसको हम कैसे बेटर कर सकते हैं, किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। उसके अंदर सबसे पहले पहले चैप्टर की हम बात करते हैं तो यूनिट एक के अंदर जो है चैप्टर नंबर एक एंड चैप्टर नंबर दो है। तो अभी हम इस क्लास के अंदर सबसे पहले चैप्टर नंबर एक पे फोकस करेंगे कि चैप्टर नंबर एक क्या है और उसमें क्वेश्चन कैसे आते हैं। हमने कल बात की थी कि 38 मार्क्स के जो क्वेश्चन है वो मैक्सिमम क्वेश्चन क्या रहेंगे, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन रहेंगे। physics का जो पेपर है ट्वेल्थ का, राजस्थान बोर्ड के पेपर की हम बात करें, राजस्थान बोर्ड का जो पेपर है ट्वेल्थ का physics का, उसके अंदर क्या क्या रहेगा, उसमें 38 क्वेश्चन जो है मार्क्स के क्वेश्चन शॉर्ट टाइप रहेंगे। अब उसमें चैप्टर नंबर एक आता है, वो है स्थिर वैद्युतिकी, Electrostatics, स्थिर वैद्युतिकी। अब यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, क्या क्या हमें हम शॉर्ट में उनके बारे में बात कर लेंगे। शॉर्ट टाइप क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर आता है, देखो यहाँ से शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आएगा, लॉन्ग टाइप क्वेश्चन भी आ सकता है इसमें से भी या सेकंड चैप्टर में से, दोनों में से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। ऑप्शन में भी आ जाता है उसके अंदर। बाकी short type question chapter number एक से भी आएंगे, चैप्टर नंबर दो से भी आएंगे। तो हम पहले बात करते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चन किस प्रकार से रह सकते हैं। जब चैप्टर की शुरुआत करते हैं <coughs> तो सबसे पहला पार्ट आता है क्वांटमीकरण, क्वांटाइजेशन। यहाँ से शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आ सकता है। क्वांटमीकरण का सिद्धांत कहते हैं इसे, क्वांटमीकरण। इसमें क्या है कि चार्जेज जो है वो किस तरह से, किस तरह से वस्तुओं पर रहते हैं, तो उसका जो एक फॉर्मूला हम यूज़ करते हैं Q is equal to N E। हम यहाँ शॉर्ट में बात करेंगे, बाकी चीज़ें आपके पास नोट्स बुक्स जो है उनसे आप हेल्प लेके पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन कैसे रहेंगे उस पर बात करेंगे। Q is equal to N E, N is the number of charges, आवेशों की संख्या है, E फंडामेंटल चार्ज है, E की value one point six into ten to minus nineteen होती है, और Q आवेश है, इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ से न्यूमेरिकल भी पूछ लिया जाता है, आपको ये दे दिया वन कुलाम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो Q की वैल्यू दे दी वन कुलाम, E की वैल्यू कांस्टेंट है, N की वैल्यू हम सोल्व कर लेंगे। एक क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन यहाँ से, इसमें से शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आ सकता है। सेकंड जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, वो बात करें तो द्विध्रुव से रिलेटेड। द्विध्रुव इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है और द्विध्रुव से शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आता है, वो किससे रिलेटेड आता है, द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में पूछा जाता है कि द्विध्रुव आघूर्ण को डिफाइन कर लो और उसकी दिशा, द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा व दिशा, परिभाषा एवं दिशा।
परिभाषा क्या है कि द्विध्रुव आघूर्ण की जो वैल्यू है चार्ज और उनके बीच की जो डिस्टेंस है उसके मल्टीप्लाई के इक्वल होता है। अब यहाँ इसकी यूनिट भी पूछ लेते हैं, एक मार्क्स में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तीन बातें अपने को इसके अंदर पता हो इस पॉइंट में, केवल तीन बातें, बस इतना सा आंसर देना होता है। P is equal to Q into two L, Q is a charge, two L is a distance between the charges, दोनों आवेशों के बीच की दूरी है, जिसको एल भी लिख सकते हैं, टू एल भी लिख सकते हैं। वहाँ डेरिवेशन जब हम सोल्व करते हैं तो उसको सिंप्लीफाई करने के लिए टू एल एज्यूम कर लेते हैं, क्योंकि उसको डिवाइड करना रहता है एल एल में, तो कैलकुलेशन थोड़ा सिंपल हो जाती है। अब इसकी यूनिट पे आते हैं, तो चार्ज की यूनिट क्या है, कूलाम, टू एल क्या डिस्टेंस, इसकी यूनिट क्या है, मीटर। दूसरा क्वेश्चन आता है इसका कि इसकी डायरेक्शन कैसे होगी, इसकी डायरेक्शन कैसे होगी, तो इसकी डायरेक्शन होती है माइनस से प्लस की ओर। ध्यान रखना इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन है, विद्युत क्षेत्र की जो डायरेक्शन होती है वो प्लस से माइनस होती है, लेकिन विद्युत आघूर्ण की जो डायरेक्शन है वो क्या होती है, माइनस से प्लस की ओर होती है। तो द्विध्रुव पे आते हैं, तो यहाँ क्वेश्चन नंबर तीन इसमें जो पूछा जाता है, क्वेश्चन तीसरा जो पार्ट है इसका इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो है विद्युत फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसे कहते हैं, विद्युत फ्लक्स की परिभाषा। तो विद्युत फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स का मतलब होता है electric field lines, number of electric field lines. Simple आप ये बता सकते हो, किसी भी सतह से लंबवत गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संख्या जो होती है उन्हीं को ही कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं उनको। अब उसकी इसको डिफाइन कैसे करें फॉर्मूला फॉर्मेट में, फाई इज इक्वल टू लिखते हैं उसको E dot D S. D S भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, ई भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो यहाँ से इसको क्या लिख सकते हैं, E D S A dot B जो होता है वो ए बी कोस थीटा होता है। तो ई डॉट डी एस को क्या लिख सकते हैं, E D S cos theta format में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ से अब यहाँ से न्यूमेरिकल भी पूछ लिया जाता है, आपको ई की वैल्यू दे दी जाए, डी एस की वैल्यू दे दी जाए, और डी एस का मतलब एरिया है, क्षेत्रफल दे दिया जाए, कोई वर्गाकार स्ट्रक्चर है, कोई सरफेस है, उसमें से गुजरने वाले फ्लक्स की वैल्यू बताओ, अगर उसमें विद्युत क्षेत्र की वैल्यू दो गुणा दस की पावर तीन न्यूटन पर कूलम है, इस तरह से दे रखी है, और थीटा की वैल्यू से हम इसको सोल्व कर सकते हैं। एक बात इसमें सिंपल वे में जब क्वेश्चन आता है तो ये पूछा जाता है, एक थोड़ी सी चीज़ इसके अंदर घुमा फिरा के पूछ ली जाती है, इसमें परपेंडिकुलर और पैरेलल के बारे में दे दिया जाता है, लंबवत आ रही है विद्युत क्षेत्र या समांतर आ रही है। तो इसके अंदर एक बात आप ध्यान रख सकते हो कि इसमें अपोजिट होता है। अपोजिट कैसे होता है, जैसे ये एक सरफेस है, ये सरफेस है, तो सरफेस की डायरेक्शन हमेशा क्या होती है, इसके परपेंडिकुलर होती है। किसी भी सतह की डायरेक्शन जो होती है उस पर एक पॉइंट लिया जाए, एक एलिमेंट लिया जाए, अल्पांश लिया जाए, तो उसकी दिशा हमेशा क्या होती है, उसके लंबवत होती है। अगर फील्ड लाइंस पैरेलल आ रही है, पैरेलल आ रही है, तो फील्ड लाइंस ऐसे आ रही है और इसकी डायरेक्शन ये है, ये फील्ड लाइन की डायरेक्शन होगी क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की डायरेक्शन, और ये इसकी डायरेक्शन हो गई सतह की डायरेक्शन। तो एंगल दोनों के बीच में कितना हो गया, 90 डिग्री। जबकि हम क्या कह रहे हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ पैरेलल आ रही है। तो जनरली हम पैरेलल का मतलब क्या लेते हैं, ज़ीरो डिग्री लेते हैं। लेकिन यहाँ पैरेलल का मतलब क्या है, क्योंकि यहाँ पर जो डायरेक्शन है वो किसमें है, विद्युत क्षेत्र में, और इस डीएस की डायरेक्शन के बीच में डायरेक्ट एंगल है, एंगल ई और डीएस की डायरेक्शन के बीच में। तो इनके लिए क्या होगा, अगर आपको ये दे रखा है विद्युत क्षेत्र रेखाएँ पृष्ठ के समांतर आ रही हैं, अगर समांतर आ रही है तो ध्यान रखना थीटा की वैल्यू क्या होगी, 90 डिग्री। अगर लंबवत आ रही है तो ये अल्पांश की डायरेक्शन भी ऐसी है और ये भी लंबवत है, तो दोनों क्या हो गए, एक ही डायरेक्शन में हो गए। अगर लंबवत है, अगर लंबवत है तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, थीटा की वैल्यू होगी ज़ीरो डिग्री। यानी यहाँ पर इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अधिकतम विद्युत फ्लक्स का वैल्यू कब होगी, तो अधिकतम विद्युत फ्लक्स की वैल्यू कब होगी, जब थीटा की वैल्यू ज़ीरो डिग्री होगी, और ज़ीरो की वैल्यू वन होती है। और ज़ीरो कब आएगा, जब विद्युत क्षेत्र पृष्ठ के लंबवत आएगा। तो ये सतह है, इसके लंबवत आएगा तो पूरा इसमें से निकल जाएगा, अगर ऐसे आएगा तो आधा बाहर होगा, आधा इधर होगा, अगर ऐसे आएगा तो क्या होगा, आधा ये जो फ्लक्स है, जो विद्युत क्षेत्र रेखा है वो या तो नीचे से या ऊपर से निकल जाएगी, इसकी जो मोटाई है नेग्लिजिबल है, इसके अंदर से नहीं जाएगी। तो देखो आगे नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन है इसके अंदर वो किस तरह का आता है, फ्लक्स के बारे में पूछा जाता है, फ्लक्स के बारे में, इलेक्ट्रिक फ्लक्स किससे रिलेटेड, गॉसेज लॉ से रिलेटेड। एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है, गॉस के नियम को परिभाषित करो, गॉस का नियम या गॉस के नियम को लिखो, गॉस का नियम लिखो। तो ये भी आप ध्यान रखना, इसके बारे में पूछा जाए तो बता सकते हो कि इसके अनुसार क्या होता है, फ्लक्स की जो वैल्यू होती है sigma Q upon epsilon naught के इक्वल होती है, phi is equal to sigma Q upon epsilon naught. ये भी इसमें से डिफाइन। यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, यहाँ से जब क्वेश्चन आता है तो वो आता है न्यूमेरिकल फॉर्मेट में। कौन से फॉर्मेट में आता है, न्यूमेरिकल फॉर्मेट। अब न्यूमेरिकल फॉर्मेट में कैसे क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट भी दे दिया जाता है, डायग्राम। कोशिश ये रहती है, ज़्यादातर ये रहता है कि डायग्राम फॉर्मेट में आता है। कैसे आता है, जैसे आपको इस तरह से दे दिया, इस तरह का क्वेश्चन दे दिया और ये शेडो पार्ट है, छायांकित भाग है, ये लिख दिया छायांकित भाग में नेट फ्लक्स की वैल्यू बताइए, नेट फ्लक्स कितना होगा, टोटल फ्लक्स कितना होगा। यहाँ दे दिया दो माइक्रोकुलाम है और यहाँ दे दिया ये मान लो माइनस एक माइक्रोकुलाम है, ऐसे दे दिया। यहाँ लिखा है दो माइक्रोकुलाम, यहाँ लिखा है तीन माइक्रोकुलाम। आपको क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन में कहा गया है छायांकित भाग, छायांकित भाग कहा गया है, इसका मतलब हमें इससे और इससे कोई मतलब नहीं है, इनका यूज नहीं करना है, वरना गलत होगा। छायांकित भाग ये है, यहाँ पर लाइनें लगी होगी इस तरह से हल्की, तो इसके अंदर जो चार्ज है उसके अकॉर्डिंग हमें क्या बताना है, फ्लक्स की वैल्यू बतानी है।
कैसे आएगी? यहाँ पर टोटल चार्ज निकाल लो, sigma Q upon sigma Q मतलब टोटल चार्ज, टोटल चार्ज क्या होगा, प्लस का टू है माइनस का वन है, then sigma Q is equal to क्या आ गया, sigma Q is equal to आ गया two minus one is equal to one microcoulomb, और वन माइक्रोकुलम की वैल्यू कितनी है, one into ten to power minus six coulomb. और जब इसको सोल्व करेंगे तो क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर देंगे वहाँ, फाइव इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, one into ten S to power minus six divided by epsilon eight point eight five into ten S to power minus twelve. इसको सोल्व कर लो, जो आंसर आएगा वो इसका फाइनल आंसर होगा। तो यहाँ से भी इसमें से क्वेश्चन जो है वो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, इस तरह के न्यूमेरिकल भी पूछे जा सकते हैं। एक बात पूछी जाती है विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बारे में, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बारे में देखो हमने तीन चार टॉपिक जो है उनके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, एक एक लाइन के क्वेश्चन उनकी बात कर रहे हैं, इनको अगर हम कर लेते हैं तो भी हमारे इस चैप्टर से आने वाला क्वेश्चन सही हो जाएगा, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। मोस्टली यही चीज़ें हैं, ये पाँच सात क्वेश्चन रहते हैं, इनके अंदर से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या है, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की विशेषताएं क्या है, ये पूछ लेते हैं। एक विशेषता लिखो या दो विशेषता लिखो, कोई भी दो प्रॉपर्टी लिख लो कि प्लस से निकलती है माइनस से पहुंचती है, एक दूसरे को काटती नहीं है, है ना, चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र रेखाएं नहीं गुजरती है, अचालक में से गुजर सकती है, कोई भी एक दो आपको जो ध्यान रहती है वो आप इसमें लिख सकते हो। दूसरा ये पूछ लेते हैं दो विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को काटती क्यों नहीं है, ये क्वेश्चन भी इसमें से बहुत बार पूछा जाता है, काटती क्यों नहीं है, क्यों नहीं काटती है। अगर मान लो दो रेखाएं एक दूसरे को काट देंगी विद्युत क्षेत्र रेखाएं, तो ये जो क्रॉस पॉइंट है इस पर स्पर्श रेखा जो टेंजेंट लेते हैं वो डायरेक्शन बताती है किसी भी पॉइंट पर, तो इस पॉइंट पर डायरेक्शन क्या होगी, इधर होगी, और इसके अकॉर्डिंग देखेंगे तो डायरेक्शन इधर होगी। एक पॉइंट पर दो डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है, तो एक पॉइंट पर डायरेक्शन क्या होगी, या तो विद्युत क्षेत्र रेखा इधर जा रही होगी या इधर जा रही है, ऐसा तो नहीं हो सकता इधर भी जा रही है इधर भी जा रही है। इसका मतलब क्या होगा, एक समय पर दो डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को काटती नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी इसमें से पूछा जाता है। अब एक बात और इसके अंदर आ सकती है जो क्या है, जो है न्यूमेरिकल, बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल है, किससे related, F is equal to K Q one Q two upon R square. Actual में ये न्यूमेरिकल जो है जो हम बात करने वाले हैं, ये न्यूमेरिकल पूरे सिलेबस में ही अप्लाई होता है। F is equal to Q one Q two upon R square लिखा हो, कोई भी फॉर्मूला लिखा हो, इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा हो, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल लिखा हो, या कोई मैग्नेटिक फील्ड हो, या किसी भी चैप्टर का कोई भी टॉपिक हो, कोई भी फॉर्मूला हो, सब के अंदर ये बात अप्लाई होती है। जनरली ये क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाता है। क्या किया जाता है, कोई आपको टॉपिक दिया जाता है, उस टॉपिक में एक चेंज अप्लाई किया जाता है, चेंज, कोई ना कोई चेंज कि डिस्टेंस को, दूरी को आधा कर दिया, आवेशों को दुगना कर दिया, तो विद्युत विभव है तो वहाँ दूरी को डबल कर दिया, आधा कर दिया, तीन गुना कर दिया, कुछ भी चेंज किसी भी तरह से। विद्युत धारा वाला चैप्टर है तो उसके अंदर अलग तरीके से दे दिया क्वेश्चन, कुछ ना कुछ क्या कहा जाएगा, चेंज कहा जाएगा। पहली बात हमें ये देखनी है कि वो क्वेश्चन जो है वो किस टॉपिक से रिलेटेड है। फॉर एग्जांपल अगर हमें ये कहा जाता है, अगर हमें ये कहा जाता है कि बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए और उन आवेशों की वैल्यू को दुगना कर दिया जाए, दूरी को आधा कर दिया जाए, आवेशों की वैल्यू को दुगना कर दिया जाए, तो उनके बीच में लगने वाले बल पे क्या प्रभाव पड़ेगा, बल का मान कितना होगा, फोर्स की वैल्यू क्या होगी। If value of charges makes double and distance between the charges is half from its initial value, then what will be affected the force between the charges. तो F की वैल्यू क्या होगी वो हमें क्या रहेगा बताना रहेगा। अब हमें दे दिया चार्ज की बात की गई है, दो चार्जेज है, बीच की दूरी है, ये बता दिया। इसका मतलब क्या पूछ लिया, फोर्स पूछ लिया। तो ये किससे रिलेटेड है, कूलम्ब्स लॉ से रिलेटेड है। तो हमें सबसे पहले क्या लिखना है, हमें सबसे पहले लिखना है F is equal to K Q one Q two upon R square. ये बात अगर तीव्रता से रिलेटेड होती तो हम तीव्रता का फॉर्मूला लिख देते हैं F is equal to K Q upon R square. अगर विभव से होती तो F is equal to V is equal to K Q upon R. जो भी फॉर्मूला होता है उससे हम क्या करते, अप्लाई कर लेते। तो हमें देख के पता चल गया भाई क्या दे रखा है, चार्ज दे रखे हैं, डिस्टेंस दे रखी है, फोर्स पूछा गया है, तो इनमें क्या रिलेशन होता है, कूलम्ब्स लॉ का रिलेशन होता है। अब क्या करना है, अब जो चेंज क्वेश्चन के अंदर है वो चेंज इसमें अप्लाई कर दो। इस तरह के जितने भी क्वेश्चन है वो सारे सोल्व हो जाएँगे, सारे सोल्व। थर्ड चैप्टर में से भी ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। क्या क्या चेंज दिया गया है कि Q1 को रिप्लेस कर दिया टू क्यू वन से, Q2 को रिप्लेस कर दिया किससे, टू क्यू टू से। क्या हो गया, चार्जेस दुगने हो गए, दूरी को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया आधा से, दूरी को क्या कर दिया, आधा कर दिया। ठीक है, अब देखो ये सारी वैल्यू इसमें अप्लाई करेंगे, जब हम कुछ चेंज कर रहे हैं तो रिजल्ट भी क्या होगा, रिजल्ट भी चेंज हो जाएगा। चेंज हो जाएगा तो एफ नहीं रहेगा, एफ नहीं रहेगा तो कुछ और रहेगा, कुछ और रहेगा तो उसको कुछ भी मान लो। हमने मान लिया कि चेंजेबल रिजल्ट जो है वो क्या है, वो एफ डैश है, एफ वन है, एफ टू, कुछ भी मान लिया जो हमें समझ में आया वही मान लिया। के इज इक्वल टू इसकी जगह क्या रखेंगे, टू क्यू वन इंटू इसकी जगह क्या रखेंगे, टू क्यू टू, इसकी जगह क्या रखेंगे, आर अपॉन टू का होल स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो हमेशा कोई भी टॉपिक हो हमेशा उसके अंदर क्या रहेगा, सेम वही फॉर्मूला वापस वहीं का वहीं आ जाएगा जो हम लेकर चले थे। साथ में एक नंबर आएगा कुछ ना कुछ, वो नंबर ये बताएगा कितने टाइम्स वैल्यू चेंज हुई है बस, और वही उसका आंसर होगा। अब नंबर कैसे आएगा, सोल्व कर लेंगे हम इसको। टू मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, four K Q one Q two, इसका स्क्वायर करेंगे तो आर स्क्वायर अपॉन फोर, ये फोर ऊपर जाएगा तो फाइनल वैल्यू क्या आ गई, sixteen K Q one Q two upon R square. तो फॉर्मूला वो का वही है, वैल्यू वो की वही है, कहाँ से, by equation first, by equation first value put कर दें, then F dash is equal to क्या देगा, सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय एफ। इसका मतलब क्या हो गया कि final value will be sixteen times multiply from its initial value. It means final value क्या होगी, पहले की तुलना में सोलह गुना होगी। मल्टीपल चॉइस के जो क्वेश्चन आते हैं उनके अंदर शॉर्ट टाइप जो क्वेश्चन आते हैं, वन वर्ड के जो क्वेश्चन, उनके अंदर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो है इस चैप्टर की शॉर्ट टाइप की बातें। अब इसकी जो, जो ये क्वेश्चंस हैं, इनकी pdf भी मैं अपलोड कर दूँगा, मुझे ज़्यादा अपलोड करना आता नहीं है, टेक्निकल चीज़ें ज़्यादा नहीं आती है, तो मैं कोशिश करूँगा सीख लूँगा किसी से और फिर इसको कैसे अपडेट करते हैं, अपलोड करते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा, अगर हो पाया तो कर दूँगा। अदरवाइज़ मेरा फेसबुक पेज है PHYSICS BY ANIL SAKARWAL, उस पर मैं फ़ोटो खींच के डाल दूँगा, सबसे देसी काम है, ठीक है। <laughs> तो उसको आप देख लेना। तो उसके अंदर मैंने ये सारी चीज़ें लिखी हैं कि आप इनमें ये जो हमने पाँच सात क्वेश्चंस की बात की है, आप इसको कर लेते हो, देन सफिशिएंट है, काम बहुत है, ठीक है। मार्क्स देखो, मार्क्स ज़्यादा आए अच्छी बात है, लेकिन केवल मार्क्स ही लाइफ नहीं है, इस बात को हमें ध्यान रखना है, है ना। एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा भी प्रेशर नहीं लेना है कि एग्ज़ाम में कुछ, कुछ मार्क्स कम आते हैं तो क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला, दुनिया वैसे ही चलने वाली है। हम अगर हम एफर्ट डालते हैं लाइफ में तो हम कितना भी बेटर कर सकते हैं, आगे भी बेटर कर सकते हैं। बस ये है कि जितनी हमारी एफिशिएंसी है, जितनी हमारी क्षमता है, उसके अनुसार हमें मेहनत करनी है, रिजल्ट को एक्सेप्ट करना है, अपने आप को इम्प्रूव करना है और फिर ग्रो करना है। लाइफ विल बी बेटर। ज़िंदगी हमेशा बेहतरीन की ओर चलती है और बेहतरीन की ओर उसको लेके जाना है। जो गया उसको रिग्रेट में कभी नहीं जाना, जो गया वो समय नहीं आता है, रिग्रेट में नहीं जाना है। अब जो समय, उस समय को प्रॉपर यूटिलाइज कर लें और उसको सीख लें। अब एक बात, फाइनल बात इसके अंदर और कर लेते हैं, वो क्या है, वो है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन इस चैप्टर में से आते हैं। उसके लिए आप क्या करना, उसके लिए आप डायपोल पढ़ लेना। डायपोल, विद्युत द्विध्रुव गुण, विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं, जो हमने शॉर्ट टाइप में भी आ गई वो बात, लॉन्ग टाइप में भी आती है। विद्युत द्विध्रुव के अंदर क्या करना है, विद्युत द्विध्रुव में इसमें एक टॉपिक आता है विषुवतीय रेखा, इक्वाटोरियल लाइन, विषुवतीय रेखा या निरक्षीय रेखा भी कहते हैं। विषुवतीय रेखा पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, एक तो आप वो कर लेना। दूसरा गॉसेज लॉ, गाउस का जो नियम है उससे रिलेटेड कुछ एप्लीकेशन है तीन चार, उसमें से समतल चद्दर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक वो, ठीक है, गाउस के नियम से रिलेटेड क्या, समतल चद्दर से के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, और इसके अलावा गोलीय कोश के कारण, उसको भी आप कर लेंगे तो बेटर रहेगा। तो इनमें से क्वेश्चन, इनके ऑप्शन में भी एक क्वेश्चन आता है, वो सेकंड चैप्टर से आता है, तो हम सेकंड चैप्टर की बात करेंगे। तो ये तो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन की बात हमने की है, बाकी शॉर्ट टाइप केवल आप इनको अच्छे तरह से कर लेंगे तो भी ठीक है, पेपर में काफ़ी हेल्प हो सकती है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्लास में इस सीरीज़ को आगे नेक्स्ट क्लास में हम चैप्टर नंबर दो पे लेंगे और इसी तरह हम एक एक चैप्टर को कवर करते रहेंगे। मोस्टली शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के बारे में हम इतनी बातें कर लेंगे कि आपको पेपर में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ईजी वे में हम पेपर को अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।